लेकर हम दीवाना दिल फिरते हैं।
मन में हीरोइन बनने की चाहत, आंखों में बेबसी के आंसू और कोठे की बदनाम जिंदगी। एक ऐसी युवती जिसकी कोख से जन्मी थी सत्तर के दशक की एक खूबसूरत अदाकारा।
तुझे मिल के भी, तुझे मिल के भी प्यास नहीं घटती नजर।
उस युवती को तो सिने इंडस्ट्री ने नकार दिया, पर उसकी बेटी ने हीरोइन बनकर न सिर्फ अपनी मां की महत्वाकांक्षा को पूरा किया, बल्कि अपनी खूबसूरती और अदायगी के दम पर सफलता के झंडे गाड़ दिए और बन गई उस दौर की एक सफल अदाकारा।
मैं हसीन हूँ, मैं जवान हूँ, हर दिल का मैं।
पर क्या आप जानते हैं कि महज 22 साल की उम्र में सफलता के शिखर पर पहुंचकर इन्होंने अचानक अभिनय छोड़ दिया और सिने जगत की एक प्रतिष्ठित घराने की बहू बन गई।
हमारे मियाँ हमारे बगैर कटाई थोड़ी करते हैं। हम सुई में धागा डालते हैं तो ये सिलाई करते हैं, ये कैंची पकड़ते हैं, हम इनका हाथ थामते हैं, तब जाकर तो इनसे कटाई होती है। क्यों मियाँ, है ना?
क्या आप मानेंगे कि इस सुपरस्टार अभिनेत्री की नानी को 10 साल की उम्र में ही उनके सगे रिश्तेदारों ने एक कोठे पर बेच दिया था? और क्या आप यकीन करेंगे कि कई साल बाद वहां से भाग निकलने में कामयाबी मिलने के बावजूद उनकी किस्मत नहीं बदली? कभी बनना पड़ा एक नवाब की दूसरी औरत, तो कभी होना पड़ा एक रईसजादे की हैवानियत का शिकार। तो कौन थी ये अदाकारा और क्यों इतनी उलझी और विवादित रही इनकी मां और नानी की जिंदगी? बताएंगे और भी बहुत कुछ। आप बने रहिए हमारे साथ।
चोरनी हूँ मैं, मेरी सूरत पे ना जाना, अपनी जेब को बचाना।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं WoPuraneDin. दोस्तों, आज के अपने इस शो में हम बात कर रहे हैं जानी मानी अभिनेत्री neetu singh की। जी हां, सत्तर के दशक की मशहूर अदाकारा जिनकी खूबसूरती और अदाकारी ने सिने प्रेमियों को इनका दीवाना बना दिया था।
पहले पहले प्यार की मुलाकातें याद है।
पर इससे पहले कि हम neetu singh की जिंदगी और करियर के बारे में बात करें, हम उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि की जानकारी भी आपसे साझा करना चाहेंगे। उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में बात करने के पीछे हमारा मकसद किसी प्रकार की कंट्रोवर्सी को हवा देना नहीं, बल्कि हमारे समाज की तब की हकीकत और इसमें आए मौजूदा बदलावों पर नजर डालना है। पिछले कुछ दशक में हम कितना विकसित हुए, हमारे समाज में महिलाओं के प्रति कितना बदलाव आया, हमारा मकसद इसे समझना है। पूरी स्टोरी देखने के बाद आप comment बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपकी इस पर क्या राय है। तो चलिए अब बात शुरू करते हैं neetu singh के परिवार की।
दोस्तों, आज से लगभग सौ साल पहले पंजाब के एक छोटे से गांव में एक पंजाबी परिवार में एक लड़की का जन्म हुआ। माँ बाप ने अपनी इस बेटी का नाम हरजीत कौर रखा। हरजीत जब दस साल की थी तो बीमारी से उसके माँ बाप दोनों की मौत हो गई। हरजीत के पालन पोषण की जिम्मेदारी अब उसके चाचा चाची पर आ गई। पर उसकी संपत्ति पर नजर गड़ाए चाचा चाची ने पहले तो बच्ची पर जुल्म ढाए और फिर उसे पंजाब से दूर ले जाकर दिल्ली के एक कोठे पर नीलाम कर दिया। कोठा जहां की रवायत आप सबको पता ही है, उस बच्ची से भी वही काम करवाया जाने लगा और हर रोज परोसा जाने लगा। जाहिर है उसकी जिंदगी सिसकियों की भेंट चढ़ गई। अठारह साल की हो चुकी हरजीत कोठे की जिंदगी से ऊब कर आखिरकार भाग निकली। वहां सड़क पर भटक रही हरजीत को एक बड़ी सी गाड़ी से गुजर रहा शख्स देखता है और उसने मदद का भरोसा देकर उसे अपने साथ ले जाने की बात कही। बताते हैं कि गाड़ी में बैठा वो शख्स लखनऊ का एक मशहूर नवाब अमीनुल्लाह शेख था। नवाब अमीनुल्लाह हालांकि शादीशुदा और बाल बच्चेदार था, पर वो खूबसूरत हरजीत को लाकर अपनी एक दूसरी हवेली में रख देता है। कोठे की नर्क भरी जिंदगी से बेहतर मानकर हरजीत भी इसे अपना मुकद्दर मानकर रहने लगी। समय गुजरा और चार साल बाद नवाब शेख अमीनुल्लाह की मौत हो गई। फिर नवाब के बीवी बच्चों ने हरजीत कौर को हवेली से धक्के देकर बाहर निकाल दिया। अब एक बार फिर से हरजीत सड़क पर आ गई थी और दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर हो गई थी। फिर लखनऊ का एक रईस सेठ जमाल खान उसे ले गया और लखनऊ के एक कोठे पर ले जाकर बेच दिया। वक्त ने हरजीत को एक बार फिर से उसी जगह लाकर खड़ा कर दिया था। यहाँ भी दिन रात बिकते हुए उसकी जिंदगी बीतने लगी। यहाँ कोठे पर ही रहने वाले फतेह सिंह नाम के एक दलाल ने उससे शादी कर ली, लेकिन कोठे की मालकिन के शर्त के मुताबिक हरजीत का बिकना अब भी जारी रहा। कुछ सालों बाद इन दोनों की एक बेटी हुई जिसका नाम राजी रखा गया। राजी बड़ी हुई तो उसे भी कोठे के धंधे में उतार दिया गया। चौदह साल की उम्र से ही उससे भी वही काम कराया जाने लगा जो उसकी मां अब तक करती आई थी। पर राजी सिंह एक महत्वाकांक्षी लड़की थी। उसकी आंखें अभी से हीरोइन बनने का सपना देखने लगी थी। अपने मन की ये बात जब उसने अपने माँ बाप को बताई तो उसकी खूब पिटाई की गई। वक्त बीता और 22 साल की हो चुकी राजी सिंह एक दिन मौका पाकर कोठे से भागकर दिल्ली पहुंच गई और एक मिल में काम करने लगी।
मिल में उसकी मुलाकात वहां के सुपरवाइजर दर्शन सिंह से हुई और दोनों ने शादी कर ली। एक साल बाद इन दोनों के घर एक बच्ची का जन्म हुआ जिसका नाम रखा गया हरमीत कौर, जो कि बेहद खूबसूरत थी। यही नन्ही परी हरमीत आगे चलकर neetu singh के नाम से मशहूर हुई। समय गुजरता रहा और लगभग पांच साल बाद राजी सिंह और दर्शन सिंह दिल्ली से मुंबई शिफ्ट हो गए। यहाँ उन्होंने जहां हिल ग्रेस हाई स्कूल में अपनी बेटी हरमीत का एडमिशन करा दिया, तो वहीं मुंबई आकर राजी सिंह ने हीरोइन बनने की चाहत में स्टूडियो और डायरेक्टर के दफ्तरों के चक्कर लगाने शुरू कर दिए, पर उन्हें काम मिला नहीं। अब तक वो समझ चुकी थी कि हीरोइन बनने की उनकी चाहत अब पूरी नहीं होने वाली है, इसलिए अब वो खुद की जगह अपनी बेटी हरमीत को फिल्मों में लाने की कोशिशों में जुट गईं, जिससे वो खुद की और बेटी की जिंदगी को बदल सकें। जल्द ही उनको अपने इस मकसद में सफलता भी मिल गई और टी प्रकाश राव के निर्देशन में बन रही राजश्री प्रोडक्शन की फिल्म सूरज के लिए हरमीत कौर को बतौर चाइल्ड एक्ट्रेस सेलेक्ट कर लिया गया। फिल्मी दुनिया में आठ साल की हरमीत कौर को बेबी सोनिया के नाम से इंट्रोड्यूस किया गया।
मुर्गा मुर्गी प्यार से देखे, नन्हा चूजा खे।
साल 1966 में आई फिल्म सूरज बेहद सुपरहिट रही। इसके बाद तो बेबी सोनिया के पास फिल्मों की लाइन लग गई। इसी साल उनकी एक और फिल्म 10 लाख रिलीज हुई, तो वहीं साल 1968 में दो दूनी चार और दो कलियां भी सुपरहिट साबित हुई। फिल्म दो कलियां में बेबी सोनिया ने दोहरा किरदार निभाया और दर्शकों के बीच छा गई।
बच्चे मन के सच्चे, सारे जग की आंख।
साल 1970 में घर घर की कहानी और पवित्र पापी में भी चाइल्ड एक्ट्रेस के रूप में बेबी सोनिया के काम को काफी सराहा गया। बेबी सोनिया की मां राजी सिंह को अब ऐसा डर सताने लगा कि कहीं उनकी बेटी का भी फिल्मी करियर डेजी ईरानी की तरह खत्म न हो जाए और बड़े होने पर एक हीरोइन के तौर पर इन्हें दर्शक नकार न दें। यही सोचकर राजी सिंह अपनी बेटी को फिल्मी दुनिया से दूर लेकर पंजाब चली गईं और कुछ साल बिना किसी फिल्म में काम के वहीं रहीं। हालांकि इस बीच राजी सिंह के पति दर्शन सिंह का क्या हुआ, उन दोनों के बीच तलाक हो गया या उनकी मृत्यु हो गई, इसकी कोई जानकारी कहीं नहीं मिलती। खैर, तीन साल बाद 1973 में राजी सिंह अपनी बेटी के साथ फिर से एक बार सपनों के शहर मुंबई आ पहुंची और अपनी बेटी को नया नाम दिया neetu singh। neetu singh अब एक खूबसूरत और हसीन बाला नजर आने लगी थी और लोग बाल कलाकार बेबी सोनिया को भूल चुके थे। लिहाजा फिल्मी दुनिया में नीतू को काम मिलने में देर न लगी और फिल्म डायरेक्टर के शंकर ने फिल्म रिक्शा वाला के लिए रणधीर कपूर के अपोजिट इन्हें साइन कर लिया।
हालांकि साल 1973 में रिलीज हुई ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी।
मैंने कहा जिद छोड़ दे, दुपट्टा मोड़ दे बेशरम।
राजी सिंह डर गईं कि कहीं उनकी बेटी पर फ्लॉप हीरोइन का ठप्पा लग गया तो फिल्मी दुनिया से वो बाहर कर दी जाएंगी। इसलिए उन्होंने एक नया तरीका अपनाया और बेटी neetu singh का एक हॉट फोटो शूट करवाया। जब ये बोल्ड फोटोज उस दौर के चर्चित मैगजीन में छपे तो सिने इंडस्ट्री में मानो तहलका मच गया। अब हर फिल्म निर्माता neetu singh को अपनी फिल्म में लेना चाहता था, पर कहा जाता है कि neetu singh उन्हीं फिल्मों में काम करती थीं जिन्हें उनकी मां फाइनल करती थीं।
लेकर हम दीवाना दिल फिरते हैं।
साल 1973 में ही neetu singh की एक और फिल्म यादों की बारात रिलीज हुई। निर्माता निर्देशक नासिर हुसैन की ये मल्टी स्टारर फिल्म सुपरहिट साबित हुई और neetu singh का करियर चल निकला।
तेरी गलियों में न रखेंगे कदम।
साल 1974 में neetu singh ने शतरंज के मोहरे, आशियाना, जहरीला इंसान और हवस चार सफल फिल्मों में अभिनय किया।
कल रात उसने सपने में मुझको छेड़ा।
1975 का साल नीतू के लिए बहुत लकी साबित हुआ। इस साल इनकी पांच फिल्में रिलीज हुईं, जिनमें से तीन फिल्मों ने धूम मचा दी। खेल खेल में, रफू चक्कर और दीवार ने सफलता के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए।
एक मैं और एक तू, दोनों मिले इस तरह।
फिल्म खेल खेल में ऋषि कपूर के साथ इन्होंने काम किया था और कहा जाता है कि यहीं से ऋषि कपूर neetu singh की प्रेम कहानी की शुरुआत भी हो गई थी।
प्यार हम करते हैं चोरी नहीं, मिल गए दिल जोरा जोरी नहीं, हम करेंगे।
इसके बाद ऋषि कपूर के साथ आई इनकी दूसरी फिल्म रफू चक्कर भी सुपरहिट रही।
तुमको मेरे दिल ने पुकारा है।
इस फिल्म में दोनों की जोड़ी को लोगों ने खूब पसंद किया। इसी के साथ दर्शकों के बीच ये जोड़ी उस दौर की सबसे पसंदीदा जोड़ियों में से एक गिनी जाने लगी।
कोई दिल पे अगर छा जाए तो क्या होता है।
इस साल आई इनकी तीसरी फिल्म थी दीवार। क्राइम थ्रिलर बेस्ड ये फिल्म सुपर डुपर हिट साबित हुई। इस फिल्म में इन्होंने अमिताभ बच्चन और शशि कपूर जैसे कलाकारों के साथ काम किया।
चाहे तुम लेके चलते ही तारों से आगे कोई
लगातार आई हिट फिल्मों की बदौलत neetu singh की गिनती उस समय की टॉप एक्ट्रेसेस में होने लगी थी। इसके बाद साल 1976 में neetu singh की पांच फिल्में शराफत छोड़ दी मैंने, शंकर दादा, कभी कभी, महाचोर और भला मानुष रिलीज हुई।
प्यारी प्यारी बत्तियों से मन भर दे, किसी दिन मेरा दिल खुश।
ऋषि कपूर के साथ आई इनकी फिल्म कभी कभी की रिकॉर्ड तोड़ सफलता ने इनको बुलंदियों के शिखर पर पहुंचा दिया।
तुझे मिल के भी, तुझे मिल के भी प्यास नहीं घट।
साल 1977 में इनकी ढोंगी, अदालत, धर्मवीर, अमर अकबर एंथनी, परवरिश, प्रियतमा, आंदोलन, कस्मे वादे सहित कुल 11 फिल्में रिलीज हुई।
हाय रे हाय मेरा घूंघटा, दिल धड़काए मेरा घूंघटा।
फिल्म अदालत और परवरिश में इन्हें अमिताभ बच्चन के अपोजिट हीरोइन का रोल करने का मौका मिला, तो वहीं धर्मवीर में जितेंद्र के साथ नजर आई थी।
हम बंजारों की बात मत पूछो जी, जो प्यार किया।
अमर अकबर एंथनी में ऋषि कपूर के अपोजिट नायिका की भूमिका इन्होंने निभाई थी।
हमको तुमसे हो गया है प्यार, क्या करें,
बोलो तो जी बोलो।
इसके बाद भी इनकी हिट फिल्मों का दौर जारी रहा, जिसमें कस्मे वादे, हीरालाल पन्नालाल, द ग्रेट गैम्बलर, आतिश, काला पत्थर, जानी दुश्मन और जहरीली जैसी फिल्में शामिल रहीं। कुछ ही वर्षों में neetu singh दर्जनों हिट फिल्मों की बदौलत सफलता के शिखर पर पहुंच चुकी थी। आगे बढ़ने से पहले आपको ये भी बताते चलें कि बेटी का करियर परवान चढ़ने के बाद मां राजी सिंह ने भी फिल्म इंडस्ट्री में कुछ थोड़ा बहुत हाथ आजमाया और 1975 में आई फिल्म रानी और लाल परी में जहां सिंड्रेला की मां का किरदार अदा किया, तो फिल्म कभी-कभी, दूसरा आदमी और द ग्रेट गैम्बलर के लिए कॉस्ट्यूम भी डिजाइन किया। चलिए अब बात करते हैं कि कैसे शबाब पर चल रहे अपने करियर को neetu singh ने छोड़ दिया और क्यों उन्होंने ऐसा फैसला लिया जिससे उनकी मां काफी परेशान हो गई। दरअसल इसके पीछे था neetu singh का प्यार, जो वो उस दौर के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक ऋषि कपूर से करने लगी थी। neetu singh और ऋषि कपूर अब तक कई फिल्मों में साथ काम कर चुके थे और दोनों में अच्छे रिश्ते की शुरुआत भी हो गई थी। बताते हैं कि फिल्म खेल खेल में की शूटिंग के दौरान शुरू हुई ये प्रेम कहानी दिन रात परवान चढ़ती जा रही थी। कहा जाता है कि नीतू के अफेयर की बात सुनकर neetu singh की मां को अपने सपने चूर-चूर होते दिखाई देने लगे, क्योंकि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जिसने कोठे की नारकीय जिंदगी देखी हो और काफी जद्दोजहद से एक सम्मानित जिंदगी हासिल की हो, उसके लिए इसके क्या मायने रहे होंगे।
बताते हैं कि इसी गुस्से में राजी सिंह ने बेटी नीतू की पिटाई भी कर डाली थी, पर जब गुस्सा ठंडा हुआ तो बेटी ने मां को काफी समझाया। फिर आखिरकार राजी सिंह ने भी अपनी सोच का दायरा बदला और सोचा कि फिल्मी दुनिया का कोई भरोसा तो है नहीं, नीतू की अगर दो चार फिल्में फ्लॉप हो गईं तो लोग उसे भूल जाएंगे और अगर नीतू शादी करके एक प्रतिष्ठित परिवार की बहू बन जाती है तो वो एक खुशहाल और लग्जरियस जिंदगी जी सकती है। हालांकि ऋषि कपूर ने जब राजीव सिंह से neetu singh का हाथ मांगा तो इस रिश्ते को टेस्ट करने के लिए पहले तो उन्होंने मना कर दिया, पर जब ऋषि कपूर ने कहा कि नीतू के साथ वो उन्हें भी अपने घर ले जाएंगे और सब साथ में रहेंगे तो वो मान गई। इसके बाद साल 2009 में उनके निधन तक राजी सिंह ने एक लग्जरियस जीवन जिया और बेटी दामाद ने हमेशा उनका ख्याल रखा। खैर, आखिरकार 22 जनवरी 1980 को neetu singh और ऋषि कपूर शादी के बंधन में बंध गए। शादी के बाद कपूर खानदान की दूसरी बहुओं की तरह neetu singh ने भी अभिनय से नाता तोड़ लिया। हालांकि नीतू ने खुद इस बात की सफाई भी दी कि ऐसा उन्होंने कपूर खानदान के दबाव में नहीं बल्कि अपनी मर्जी से किया था। शादी के बाद neetu singh ने एक बेटी रिद्धिमा और बेटे रणवीर को जन्म दिया। रिद्धिमा आगे चलकर एक फैशन डिजाइनर बनी तो वहीं बेटे रणवीर कपूर ने एक सफल अभिनेता के तौर पर अपनी पहचान बनाई। थोड़े बहुत उतार चढ़ाव के साथ neetu singh और ऋषि कपूर की वैवाहिक जिंदगी चलती रही, लेकिन 30 अप्रैल 2020 को ऋषि साथ छोड़ गए और उनका निधन हो गया। ऋषि कपूर के निधन के 2 साल बाद इनके बेटे रणवीर की शादी जानी मानी एक्ट्रेस आलिया भट्ट से इसी साल यानी 2022 में हुई है और इस कपल के घर अब एक बच्ची ने भी जन्म ले लिया है, यानी neetu singh अब दादी भी बन चुकी हैं। neetu singh के आगे के करियर की बात करें तो कह सकते हैं कि प्रोफेशनली कोई सीरियस प्रोजेक्ट तो उन्होंने नहीं किया, इसलिए इसे इनकी सेकंड इनिंग नहीं कहा जा सकता। लेकिन हाँ, कुछ फिल्मों में neetu singh गेस्ट अपीयरेंस में नजर आईं तो कुछ में बेटे और पति ऋषि कपूर के साथ भी काम करती दिखी थी।
2009 में लव आजकल, 2010 में दो दूनी चार, 2012 में जब तक है जान, 2013 में बेशर्म और 2018 में फिल्म संजू में neetu singh ने काम किया। तो साथ ही 2020 में फिल्म जुग जुग जियो में अनिल कपूर के साथ नजर आईं।
इसके अलावा neetu singh टीवी के कई म्यूजिकल और रियलिटी शोज में भी गेस्ट के रूप में नजर आ चुकी हैं। फिलहाल वो अपने परिवार के साथ टाइम स्पेंड करती हैं और जिंदगी को एंजॉय करती नजर आती हैं। उनके वीडियोस सोशल मीडिया पर छाए रहते हैं, जिसमें वो कभी मीडिया को पोज देती तो कभी अपने हेयर स्टाइल और ड्रेसेस को फ्लॉन्ट करती दिख जाती हैं।
भले ही neetu singh अब फिल्मों में एक्टिव नहीं हैं, पर वो अपनी जिंदगी को पूरे फिल्मी अंदाज में जिंदा दिली से जीती हुई दिखती हैं। तो साथ ही अपने चाहने वालों को ये संदेश भी देती हैं कि भले ही हमारी जिंदगी में लाख मुसीबतें रही हों, पर अगर हमारे हौसले और इरादे मजबूत हों तो हमें अपनी जिंदगी को खूबसूरत बनाने से कोई रोक नहीं सकता। जब जब हिंदी सिनेमा की हसीन और बेहतरीन अभिनेत्रियों की चर्चा होगी तो neetu singh का नाम भी उसमें जरूर शामिल होगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। neetu singh की जिंदगी, इनकी नानी और माँ की कहानी जानने के बाद आप क्या कहना चाहते हैं, comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस तरह की और किसकी कहानी आप देखना चाहते हैं वो भी लिख डालिएगा। और इसी तरह के कुछ और कंटेंट देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Shweta Jaya Filmy Baatien का रुख भी कर सकते हैं। तो चलिए कुछ और नए किस्से कहानियों के साथ अगले एपिसोड में आपसे फिर होगी मुलाकात। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।